इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जब हम कैरम पोल से लोगिन करते हैं अपने फेस्बूक अपाउंट में तो वहाँ पर लोगिंग डिशेबल आता है और इंपेड़िट ब्राउजर आता है तो बैसिकली इश्यू क्या रहता है यह तो यह मैं आपको बताने वालो हू तो जब यह आपको दिखाई देता है तो उस सिचुवेशन में आप क्या करिए कि जब यह दिखाई दे तो सबसे पहले आप अपने कैरम पोल को अपडेट करके रखतीजी सबसे टॉप पर एंड उसके बाद किसी ब्राउजर से मत जाईएगा अपने फेस्बूक अपको य पूर को अपने फेस्बूक को खोलता हूं और आपको पूरा प्रोसेस बताता हूं कि आपको क्या क्या करना है तो जैसे यहाँ पर हमें प्रोब्लम आ रहे है हमारे लोगिन कर लिजे then कोई सा भी यहाँ पर issue नहीं आ रहा हो login का 2-4 बार आपको log out करके login करके देख लेना है और यहाँ पर report भी कर देनी आपको ठीक है जब आप यहाँ पर report करें तो यहाँ पर लिख दीजेगा पूरा section अपने facebook में यहाँ पर settings में जाकर जब आप page खोलते हैं तो issue create हो जाता है like आपको यहाँ पर पूरा का पूरा लिख देना है यहाँ पर settings में जाकर जब आप यहाँ पर settings को खोलेंगे यहाँ पर लिख दीजेगा तो इतना लिखेगा then screenshot यहाँ पर attach कर दीजेगा और इसे जो है यहाँ से report को send कर दीजेगा ठीक है इतना आपको करना है like और उसके बाद आपको क्या करना है अपने phone की settings में जाना है और यहाँ से apps में जाना है manage apps में जाना है और यहाँ पर carom pole को आपको खोल लेना है और यहाँ से इसको clear कर देना और उसके बाद आपको यहां पर फेस्बुक को भी यहां से इसका फोर्श स्टोप कर देना है पर मिसंस की सारी ओन कर दिने तो इतना ही करिएगा आपकी प्रोब्लम यहां पर सोल्फ हो जाएगी फोन को एक दफ़े बंद करके खोल लीजेगा बस तो यह प्रसेस रहता है इस